हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज हम लोग जो PostgreSQL में प्रोसीजर रहती है तो अपन एकदम सिंपल वाला एक एग्जांपल लेके एक प्रोसीजर समझेंगे, क्योंकि आप ही आप में से काफ़ी लोगों ने कंप्लेंट की है कि जो प्रोसीजर है वो कॉम्प्लिकेटेड है, तो एकदम सिंपल वाला एकदम बेसिक वाला जो है वो समझेंगे। तो क्या होता है, देखिए सबसे पहले मैंने स्ट्रक्चर बना दिया है, पहले इसको समझ लेते हैं ये क्या होता है। तो ये मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो आप कोई सा भी फंक्शन लिखेंगे या प्रोसीजर लिखेंगे आपको सेम सिंटैक्स लिखना ही है। तो आप इसको कॉपी पेस्ट कर दीजिए, उसके बीच में जो भी आपको लिखना है वो लिख सकते हैं। तो क्या होता है, सबसे पहला होता है कि आप क्रिएट करना। तो आप सिंपल क्रिएट लिखेंगे, या तो आप इस तरह से लिख सकते हैं क्रिएट प्रोसीजर। तो सबसे पहले अपन क्रिएट प्रोसीजर लिखते हैं, या दूसरा ऑप्शन रहता है क्रिएट और रिप्लेस। तो इसका क्या मीनिंग होता है कि यदि आपका सेम नेम का है तो आप उसको अल्टर कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम। क्रिएट करेंगे तो वो बोलेगा ऑलरेडी एग्जिस्ट। तो ये हो गया सिंटैक्स आपका क्रिएट प्रोसीजर एंड प्रोसीजर का नेम, जो भी नाम देना है आपको। तो इसके क्या करते हैं अपन, डेमो टेस्ट मेरा स्कीमा नेम है, तो स्कीमा डॉट अपना प्रोसीजर का नेम। कहीं आप स्कीमा नहीं देंगे तो आपका जो बाई डिफॉल्ट जो ओपन है स्कीमा उसके अंदर ही वो क्रिएट करेगा। तो मुझे करना है डेमो टेस्ट के अंदर, तो यहाँ पर डेमो टेस्ट डॉट मेरा प्रोसीजर का नेम। तो जनरली मैं क्या करता हूँ, जो प्रोसीजर रहते हैं उनके लिए पी आर या प्रॉक लिख देता हूँ यहाँ पे, तो मुझे मालूम रहे कि ये प्रोसीजर है। एंड फंक्शन के लिए एफ एन लिखते हैं फंक्शन, तो अपन लिखते हैं P R O C underscore आपको जो भी नेम। तो अपन क्या एकदम सिंपल बेसिक देख रहा है कि प्रिंट माई नेम, तो मैं उसको दे रहा हूँ प्रिंट नेम। ये जो रहता है ब्रैकेट स्टार्ट होता है एंड होता है, ये रहता है पैरामीटर। यदि मुझे कोई वेरिएबल या पैरामीटर पास करना है उसके लिए। तो फिलहाल जो पहला प्रोसीजर लिख रहे हैं अपन, उसमें कोई भी पैरामीटर नहीं दे रहे हैं, मतलब जो भी रहेगा वो इनसाइड हार्ड कोड वैल्यू रहेगी, या अपन डायरेक्टली उसको वहीं पे इंसर्ट अपडेट करेंगे। ये हो गया मेरा क्रिएट का सिंटैक्स। इसके बाद होता है इंपॉर्टेंट लैंग्वेज। आपको हमेशा ये लैंग्वेज लिखना है कि कौन सी लैंग्वेज है। तो यहाँ पे आप होता है इसका P L P G S Q L, आप सेम कॉपी पेस्ट कर देंगे P L P G S Q L. इसके बाद यहाँ पे क्या होता है, इसका मैंडेटरी होता है कि आपको बॉडी स्टार्ट करना है कि आपकी बॉडी कहाँ से स्टार्ट हो रही है। तो उसके पहले स्टार्ट होता है एज, एंड यहाँ पे बॉडी स्टार्ट हुई एंड यहाँ पे बॉडी एंड होगी। ये देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ एंड हुआ, एंड इसके बीच में जो भी लिखते हैं बिगिन एंड एंड, मतलब जो मेरे ट्रांजैक्शन रहेंगे वो यहाँ पे बिगिन रहेंगे एंड यहाँ पे एंड रहेंगे। तो ये आपका बेसिक सिंटैक्स बन गया कि आपका ये प्रोसीजर। यहाँ पे आप अपने को कोई भी अपने को एक्शन लेना है मिलता, ठीक है। अभी अपने को क्या करना है, यहाँ पे कोई भी एक्शन, तो मैं बोल रहा हूँ कि मुझे कुछ प्रिंट कराना है। तो प्रिंट कराने के लिए पोस्टग्रेस में क्या होता है, raise R A I S E notice, मतलब इसके अंदर आप जो भी लिखेंगे अब वो यहाँ पे प्रिंट होगा। तो अपन प्रिंट कराते हैं I am Rakesh, अपन इसको प्रिंट कराते हैं। तो आपका ये फंक्शन हो गया है एंड इसको ओपन करते हैं क्रिएट।
इसको कंपाइल करेंगे, ऊपर ये जो रहेगा एग्जीक्यूट और रिफ्रेश, क्या दिया है सिंटैक्स एरर, क्योंकि अपन ने यहाँ पे इसको एंड नहीं किया है, तो आपको यहाँ पे एंड करना रहेगा। सेलेक्ट करेंगे एंड आपको एग्जीक्यूट करेंगे तो क्रिएट प्रोसीजर, आपका प्रोसीजर क्रिएट हो गया है। अभी देखिए अपन क्या कर रहे हैं, क्रिएट प्रोसीजर। यदि मैं फिर से रन करूंगा तो वो बोलेगा कि प्रोसीजर ऑलरेडी एग्जिस्ट। यदि मुझे इसको चेंज करना है तो इसके लिए एक और ऑप्शन क्या था, क्रिएट क्रिएट और रिप्लेस प्रोसीजर। तो इससे क्या होगा, यदि मैं फिर से रन करूंगा तो जो एग्जिस्टिंग ऑलरेडी है तो वो उसको रिप्लेस कर देगा। इसको अब मैं कितनी भी बार रन कर सकता हूँ। ये मेरा हो गया है। अभी अपने को क्या करना है, इसको कॉल करना है कि मुझे ये प्रिंट कराना है I am Rakesh. तो कैसे होगा, ये जो प्रोसीजर अपन ने क्रिएट किया है इसको आप करेंगे कॉल, आपका schema name demo underscore test dot आपका प्रोसीजर नेम। तो अपन ने क्या लिखा था प्रोसीजर का नाम, proc underscore print my name. यहाँ पे कोई भी पैरामीटर अभी तक पास नहीं किया है तो कुछ नहीं डालने की जरूरत है। यदि अपन यहाँ पे जैसे राकेश है इसको अपन पैरामीटर के थ्रू करेंगे वो देखते हैं नेक्स्ट, लेकिन अभी फिलहाल अपन ने कुछ भी यहाँ पे देखिए एम्प्टी है। इसको रन करते हैं तो क्या मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसके अंदर का जो रेज नोटिस है वो यहाँ पे आना चाहिए। तो ये तो एक सिंपल अपन प्रोसीजर देख रहे हैं, इसके अलावा आप अपडेट डिलीट जो भी करेंगे वो इसके अंदर जो भी रहेगा वो सारा एग्जीक्यूट होगा। फिलहाल नेम प्रिंट होगा। रन करके देख लेते हैं तो ये देखिए नोटिस आया I am Rakesh, ये हो गया। अभी तो अपन ने क्या किया था, इसको पूरा हार्ड कोड किया है, लेकिन आपको यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करना है, उसको यूज करना है, तो अपन यहाँ पे करेंगे उसको। तो क्या होता है, तो इसके अंदर अपन एक इसी प्रोसीजर को रिप्लेस करते हैं एंड इसको अपन नाम देते हैं यहाँ पे भी, we for variable अपना वेयर केयर के लिए, एंड मैं बोलता हूँ नेम एंड क्या रहेगा मेरा वेयर केयर। ये हो गया। तो अभी अपन क्या करेंगे, अभी मैं इसको रन करूंगा तब भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे हार्ड कोड वैल्यू है, मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है लेकिन अभी तक इसको यूज नहीं किया है। करके देख लेते हैं। इसको मैं डायरेक्ट एग्जीक्यूट करता हूँ, ये कंपाइल किया एंड इसको मैं कॉल करता हूँ तो यहाँ पे देखिए I am Rakesh. तो हर बार मैं जब भी रन करूंगा मुझे यही नेम आएगा, लेकिन I am यहाँ पे मुझे इसको हर बार चेंज करना है कि मैं जो पास करूँ उसको प्रिंट करे। तो इसको यूज़ करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर तो यहाँ पे जो ये पैरामीटर अपन पास कर रहा है इसको यूज़ करना पड़ेगा। तो किस तरह से यूज़ करते हैं, I am and इसको यहाँ पे प्रिंट करना है तो यहाँ पे एक कॉमा लगा के इसको लिख देंगे एंड यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, परसेंटेज। तो ये जो परसेंटेज है यहाँ पे जो भी वैल्यू आएगी, जो भी पास करेंगे उसको उठा के वो प्रिंट करता है। करके देख लेते हैं। इसको सबसे पहले अपन करते हैं कंपाइल अगेन, ये देखिए कंपाइल हो गया। अभी देखो अपने को क्या चाहिए कि एक पैरामीटर अपन ने ऐड कर दिया है यहाँ पे, तो इसकी जगह मुझे क्या पास करना पड़ेगा कि I am A B C और I am Rakesh. तो यहाँ पे मैं क्या पास करूँगा, राकेश। यहाँ पे जैसे ही इसको कॉल करूँगा तो क्या करना चाहिए, I am and जो ये वैल्यू जो पास कर रहा हूँ यहाँ से, वो यहाँ के थ्रू यहाँ पर रिप्लेस हो जानी चाहिए। रन कर देते हैं तो ये देखिए क्या हो गया, I am Rakesh. यहाँ पे आपका जो भी नेम है, फॉर एग्जांपल राज, यदि आप राज करेंगे तो अभी हार्ड कोड वैल्यू नहीं है, आप जो पास कर रहे हैं वो प्रिंट करते जा रहा है। आप जैसे ही कॉल करिए यहाँ पर, अभी क्या होना चाहिए, I am राज। यहाँ पे आपको चाहिए कि कुछ इस तरह की वैल्यू डालनी है, यहाँ पर डाल सकते हैं। तो अगेन कंपाइल करिए एंड आप जैसे ही कॉल करेंगे तो राज और उसके बाद ये मार्क आ जाने चाहिए। ये देखिए राज, यहाँ पे ये दोनों आ गए। अभी तो ये तो हुआ आपका एक पैरामीटर। यदि मुझे नेम एंड उसका सरनेम भी करना है तो यहाँ पे आप दो भी पास कर सकते हैं। तो क्या लिखूंगा, we surname and ए भी क्या रहेगा मेरा, वेयर केयर। यहाँ पे अभी क्या है, एक की जगह मुझे दो वैल्यू करना है पास, तो यहाँ पर एक और एक इस तरह से डाल दूंगा, एक और परसेंटेज एंड यहाँ पे एक और वैल्यू। तो फर्स्ट नंबर पे, पहले नंबर पे जो है, सेकंड नंबर पे जो सेकंड नंबर की वैल्यू है, इसको अपन सेम फॉर्मेट में रखते हैं, small and A B small, and इसको अपन क्रिएट कर लेते हैं। तो अभी देखिए अपने पास क्या सिंटैक्स एरर आया है। अपन ने क्या बॉडी सेलेक्ट नहीं करी थी, तो अपने को बॉडी सेलेक्ट करना है पूरा, क्योंकि आपका ये देखिए सिंटैक्स एरर आया है, टिल आपने बॉडी स्टार्ट की और एंड नहीं किया है, तो ये हो गया अपना कंपाइल। अभी अपने पास क्या है, दो पैरामीटर है, मेरा नेम एंड सरनेम। तो यहाँ पे नेम एंड दूसरा वैल्यू मैं पास कर रहा हूँ यहाँ पर उसका सरनेम, मैं बोलता हूँ ठाकुर, इसको भी मैं कैपिटल में देता हूँ। एंड अभी अपन इसको कॉल करते हैं तो देखिए क्या हो गया, राज, यहाँ पे एक कॉमा आया था, आप चाहें तो स्पेस दे सकते हैं, ठाकुर, एंड रन करेंगे तो जो भी प्रिंट करेंगे यहाँ पे वो प्रिंट कर देगा। अभी दो पैरामीटर के साथ आप कितने भी कर सकते हैं। अभी ये तो सिंपली अभी अपन वैल्यू दे सकते हैं इस जगह, एंड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं A plus B, one plus two, इस तरह की कोई भी वैल्यू जो कैलकुलेटर बनते हैं। तो अभी इसको अपन कॉल करके देखते हैं तो ये देखिए राज ठाकुर। कोई दूसरा वैल्यू दूंगा मैं, राकेश मालवीय, एंड मैं इसको कॉल करूँगा तो ये देखिए जो भी वैल्यू आएगी वो उसको प्रिंट कर देगा। तो आप में से जो कंप्लेंट थी कि एकदम सिंपल भाषा में और एकदम सिंपल नहीं कॉम्प्लिकेटेड किया है, तो अभी ये देखिए एकदम सिंपल है। ये आपका हो गया सिंटैक्स, ये हो गए आपके पैरामीटर। यदि कुछ पैरामीटर नहीं देना तो आप नहीं दे सकते, वो भी चलेगा। यहाँ पे language, P L P G scale, as आपका स्टार्टिंग होता है, यहाँ से बॉडी स्टार्ट हुई, बॉडी को एंड किया, बिगिन एंड एंड, ये आपके ट्रांजैक्शन है, जो बीच में होंगे वो सारे ट्रांजैक्शन होंगे। यहाँ पे कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन वगैरह है। फिलहाल समझाने के लिए एकदम सिंपल भाषा में रेज नोटिस किया है कि इसको प्रिंट कराना है, जो भी वैल्यू प्रिंट कराना है, जो भी जो पैरामीटर अपने पास किए हैं उनको यूज़ करके अपन यहाँ पे इनको प्रिंट किए कि यहाँ से जो पास करूँगा वो यहाँ पे मेरे पास हो जाएंगे एंड वो प्रिंट कर देगा। एकदम Simple procedure हुई। इसी तरह से आपको अब जो भी रिक्वायरमेंट रहेगी आप इस तरह से उसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो पूरा बॉडी है ये मैं इसको आपको जो नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे दे दूंगा, तो आपको सिर्फ कॉपी करके ये जो बीच का पार्ट है यहाँ पे जो आपको कैलकुलेशन करना है या जो पैरामीटर चेंज करना है वो आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.